दोस्तों, गर्मी के दिन आ गया, लेकिन बहुत सारा इलेक्ट्रीशियन भाई को फैन का वायर का कनेक्शन समझ में नहीं आता है। उनको ये समझ में नहीं आता है कि कौन सा स्टार्टिंग वायर है, कौन सा Common Wire है और कौन सा Running वायर है। और उनको ये भी समझ में नहीं आता है कि कौन सा वायर में बैटरी का कनेक्शन करे, मतलब capacitor का कनेक्शन। और सिर्फ इलेक्ट्रीशियन भाई ही नहीं, बहुत सारा नॉर्मल भाई भी है जो खुद का फैन का capacitor खुद ही बदलना चाहते हैं, लेकिन उनको समझ में नहीं आता है। तो आज के इस video me mai apko step by step बताऊंगा कि आप Starting, Running और Common Wire कैसे आइडेंटिफाई करें। और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि आप capacitor का कनेक्शन कैसे करें। और आज के इस video देखने पर मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस टॉपिक पर आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। एक्चुअली हमारा Ceiling fan दो टाइप का आता है, एक में 4 वायर रहता है और दूसरे में 3 वायर रहता है। तो चलिए पहले हम चारों वायर का कनेक्शन समझ लेते हैं। उसके लिए हम लोग एक मल्टीमीटर ले लेंगे और मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी में सेट कर देंगे। अभी यहाँ पर ये जो वायर है, आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सा वायर स्टार्टिंग का है और कौन सा वायर Running का है। एक्चुअली इसके अंदर दो कॉइल रहता है टोटल, एक Running का कॉइल रहता है और एक स्टार्टिंग का कॉइल रहता है। तो चलिए अभी हम ऐसा मान लेते हैं कि ये जो हमारा रेड वाला दोनों वायर है ये Running कॉइल के साथ कनेक्ट है और ये जो ब्लैक वाला दोनों वायर है ये स्टार्टिंग कॉइल के साथ कनेक्ट है। एक्चुअली हमें अभी पता नहीं है कि ये दोनों असली में है कि नहीं, तो हम लोग अभी इसको चेक करके देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस दोनों को मैंने चेक किया, तो देखिए यहाँ पर क्या दिखाता है। तो देखिए यहाँ पर रीडिंग 209 दिखा रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग ये जो रेड वाला वायर है इसको हम लोग चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो सौ, अ, टू हंड्रेड थर्टी दिखा रहा है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो रेड और ब्लैक है, ब्लैक का एक और रेड का एक चेक करके देखते हैं कि दिखाता है कि नहीं। तो देखिए कुछ भी नहीं दिखा रहा है। और फिर से दोबारा दूसरा जो रेड और ब्लैक बचा हुआ है उसको भी हम लोग चेक करके देखते हैं, नहीं हो रहा है। जब चारों वायर रहेगा उसके अंदर जो दोनों वायर रीडिंग देगा, मतलब यहाँ पर देखिए ये दोनों वायर रीडिंग दे रहा है, तो इसका मतलब ये दोनों वायर का जो कॉइल है, कॉइल एक ही है। मतलब इसके अंदर जो कॉइल है उसका एक लेग इस वायर के साथ कनेक्ट है और दूसरा लेग इस वायर के साथ कनेक्ट है, और ऐसा होना ही होगा। तो अभी हम लोग ये जो रेड वाला दोनों वायर है इसको हम लोग फिर से चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी ये दोनों में रीडिंग दिखा रहा है, इसका मतलब इस दोनों वायर के साथ एक कॉइल कनेक्ट है। और ये जो रेड वाला दोनों वायर है इसके साथ ये जो ब्लैक वाला दोनों वायर है इस दोनों का कोई लेना देना नहीं है आपस में। अभी तो हमें ये पता चल गया कि ये दोनों के अंदर एक Running कॉइल का वायर है और एक स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, लेकिन हमें एग्जैक्टली कैसे पता चलेगा कि कौन सा वायर Running का है। तो उसके लिए आपको मल्टीमीटर लेना है और उसको फिर से चेक करना है। तो देखिए मैं करता हूँ। तो ब्लैक वाला वायर में कितना दिखा रहा है, देखिए 209, और रेड वाला वायर में कितना दिखा रहा है 236। मतलब ज्यादा किसमें है, रेड वाला में। इसका मतलब जिस वायर में रीडिंग ज्यादा दिखाएगा वो Running कॉइल माना जाएगा और जिसमें कम दिखा रहा है उसको हम लोग स्टार्टिंग कॉइल मान लेंगे। तो यहाँ पर देखिए रेड वाला में ज्यादा दिखा रहा है तो हम लोग मान लेंगे कि ये रेड वाला वायर Running कॉइल का है, और ये जो ब्लैक वाला है इसमें कम दिखा रहा है तो ब्लैक वाला स्टार्टिंग कॉइल का है। अभी ऐसा भी नहीं कि मेरा यहाँ पर 236 दिखा रहा है, इसका मतलब आपके फैन में भी दो ही दिखाए तो आपके फैन में थोड़ा सा ज़्यादा भी दिखा सकता है और थोड़ा सा कम भी दिखा सकता है, लेकिन उसके आसपास ही रहेगा। लेकिन आपका फैन में अगर Running थोड़ा सा कम दिखाएगा तो आपका Starting भी कम हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा जो होगा वो आपका Running कॉइल हो जाएगा और जो सबसे कम रीडिंग दिखाएगा वो आपका Starting कॉइल हो जाएगा। तो हमें अभी पता चल गया है कि कौन सा वायर Starting का है और कौन सा वायर Running का है। तो अभी आपको क्या करना है, Running का एक वायर लेना है और Starting का एक वायर लेना है। आप कोई भी एक वायर लीजिए और उस दोनों को आपस में जोड़ दीजिए। तो जोड़ने के बाद ये वायर हो गया Common Wire. कॉमन मतलब नेगेटिव, मतलब अगर आप इसको बैटरी से चलाओगे तो यहाँ पर आपको नेगेटिव कनेक्शन देना पड़ेगा। वैसे तो बैटरी से नहीं चलेगा, मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ। तो कॉमन मतलब यहाँ पर आपको न्यूट्रल देना पड़ेगा। अभी जो आपके पास capacitor है, capacitor का कनेक्शन हम लोग समझ लेते हैं। capacitor का जो एक वायर है उसको हमें कनेक्ट करना पड़ेगा Starting कॉइल का वायर के साथ, मतलब जिस वायर पे रीडिंग कम दिखा रहा था। और capacitor का कनेक्शन आप उल्टा सीधा कुछ भी करोगे तो हो जाएगा, क्योंकि ये एसी capacitor है, डीसी होता तो उसमें अलग ध्यान रख के करना पड़ता था। लेकिन आप इसमें capacitor का कोई भी वायर ले सकते हो। तो capacitor का एक वायर को Starting कॉइल के वायर से कनेक्ट करने के बाद इसको आपको ब्लैक टेप से सील कर देना है, मतलब इसका कोई काम नहीं है अभी। और जो capacitor का दूसरा वायर है उसको हमें कनेक्ट करना पड़ेगा Running वायर के साथ, और ये हो जाएगा हमारा फेज, मतलब यहाँ पर पॉजिटिव आप मान सकते हो। तो जब आप लाइव और न्यूट्रल में 220 वोल्ट दोगे तो अब आपका फैन घूमने लगेगा। तो हमारा जो चारों वायर का कनेक्शन था वो हो गया है। तो अभी हम लोग तीन तार का कनेक्शन समझ लेते हैं। तो मैं capacitor को खोल लेता हूँ। देखिए पहले ही मैं बताया था जो हमारा फोर लेग था उसमें मैंने कन्वर्ट करके थ्री लेग हमने बनाया था उसको, लेकिन यहाँ पर देखिए पहले से ही तीन तार रहेगा। एक्चुअली इसमें भी सेम ही कंडीशन है जैसे पहले वाला में था, लेकिन यहाँ पर देखिए कुछ अलग है। यहाँ पर जो Common Wire है उस वायर को कंपनी ने दोनों की जगह एक वायर निकल दिया है। इसका भी सेम तरह से अंदर Starting और Running कॉइल है और उसका भी चार लेग ही होता है, लेकिन इसके अंदर जो Common Wire है उसको दोनों को एक साथ करके कंपनी ने सिर्फ एक ही वायर को निकल दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा Common Wire है और कौन सा Starting वायर है और कौन सा Running वायर है, तो वही हम लोग अभी चेक करके देखेंगे। देखिए अभी जो मेरे पास फैन है उसमें मैंने दोनों वायर को आपस में कनेक्ट करके उसको Common Wire बनाया है। तो इसको मैंने बाहर कनेक्ट किया है, इसलिए आपको पता चल रहा है कि ये वाला Common Wire है। लेकिन आपके पास जो फैन रहेगा उसमें तीनों ही सिंगल वायर रहेगा, तो उसमें आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सा Starting, कौन सा Running और कौन सा Common Wire है। तो उसको आपको मीटर से चेक करके पता लगाना पड़ेगा। तो उसमें आपको क्या करना है, उसमें आपको दो दो वायर करके चेक करना है, मतलब कोई भी दो वायर लीजिए और उसको मल्टीमीटर से कॉन्टिन्यूटी मोड पे रख के चेक कीजिए। तो उसमें एक में देखिए 209 दिखा रहा है, दूसरे में दो दिखा रहा है। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जिसमें आपको दोनों वायर में बहुत ही ज्यादा रीडिंग दिखाएगा, मतलब लगभग 400 के करीब। तो देखिए मेरा ये दोनों वायर में लगभग 444 के करीब रीडिंग दिखा रहा है। अब ऐसा नहीं है कि मेरा में 444 दिखा रहा है, इसका मतलब आपका फैन में भी 444 ही दिखाए। हो सकता है आपका फैन में थोड़ा सा कम दिखाए या पर थोड़ा सा ज्यादा दिखाए, लेकिन लगभग चार के करीब ही रहेगा। तो आप जिस दोनों वायर में मल्टीमीटर से चेक करोगे तब आपका अगर ज्यादा दिखाते है, लगभग चार के करीब दिखाते हैं, उस दोनों को छोड़कर जो दूसरा एक मतलब तीसरा जो आपका वायर है वो आपका Common Wire रहेगा। मतलब मल्टीमीटर का दो वायर रहता है, उस दोनों को आपने दो वायर के साथ कनेक्ट किया, उसमें आपको 400 के करीब रेटिंग दिखा रहा है। तो उस दोनों को छोड़कर जो तीसरा वायर रहेगा वो आपका Common Wire रहेगा। तो देखिए मेरा राइट साइड में जो दोनों वायर है उसमें चेक करने पर उसमें ज्यादा रेटिंग दिखा रहा था, इसका मतलब मेरा लेफ्ट साइड में जो वायर है वो Common Wire है। अभी आपको Common Wire में मल्टीमीटर का एक लेग देना है और बाकी दोनों जो फैन का वायर है उसको आपको एक एक करके चेक करना है। और यह बार भी देखिए सेम तरह से एक में 209 दिखा रहा है और दूसरे में 236 दिखा रहा है। ठीक उसी तरह से इसमें जो ज्यादा रीडिंग दिखा रहा है वो Running वायर है और जो कम रीडिंग दिखा रहा है वो Starting वायर है। तो capacitor का एक वायर को Starting कॉइल के वायर से कनेक्ट करने के बाद इसको आपको ब्लैक टेप से सील कर देना है और जो capacitor का दूसरा वायर है उसको हमें कनेक्ट करना पड़ेगा Running वायर के साथ। और ये हो जाएगा हमारा फेज, मतलब यहाँ पर पॉजिटिव आप मान सकते हो। तो आपको कॉमन में और फेज में 220 वोल्ट देना है तो आपका फैन घूमने लगेगा। तो बहुत ही आसानी से मैं आपको समझाने की कोशिश किया, अगर अभी तक आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।